सिर्फ बीस रुपये में 200 चिप्स घर पे ही बनाए, बहुत आसान तरीका मैं बताने वाली हूँ आपको। और इन्हें आप स्टोर करके रख सकते हो सालों साल, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने वाले चिप्स। इसे आपको जब खाना चाहे तब आप फ्राई करके खा सकते हो। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। अगर वीडियो थोड़ा भी पसंद आए तो please like share and subscribe ज़रूर कीजिए। मैं लाती रहती हूँ ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियोस मेरे चैनल पर। अगर मेरी रेसिपीज़ आपको थोड़ी भी अच्छी लगती हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी फ्री है। जब भी आप चिप्स बनाएं तो थोड़े से बड़े वाले साइज़ के आलू लें, उनसे क्या चिप्स बहुत अच्छे बन जाते हैं। और आलू जब भी आप चिप्स बनाने के लिए नए आलू का यूज़ कीजिए। तो चलिए इन्हें अच्छी तरीके से मैं पील कर लेती हूँ। ऐसे ही आपको पील कर लेना है सारे आलू को। और यहाँ पर मेरे पास स्लाइसर है, आलू स्लाइसर, तो उसकी मदद से यहाँ पे मैं स्लाइस कर लूँगी आलू के। ये आसानी से मार्केट में मिल जाता है। ये देखिए इतनी बड़ी आपको स्लाइस रखनी है, बिल्कुल भी पतली नहीं रखनी है। और इन्हें जब भी आप स्लाइस बनाएं तो पानी में ही उन्हें स्लाइस करना है, नहीं तो क्या होगा आलू काले हो जाएंगे। तो चलिए सारे ही आलू की मैं स्लाइस यहाँ पर बना लूँगी। जो लास्ट का पार्ट होता है उसे आपको छोड़ देना है, नहीं तो क्या हाथ वगैरह कटने का चांस होता है। ये देखिए ऐसे आपको रख देना है उसे। तो ऐसे ही आपको सारे स्लाइसेस बना लेना है। और ये वाले चिप्स आप 1 साल तक भी स्टोर करके खा सकते हो। जब तक इन्हें आप बॉईल नहीं करोगे तब तक इन्हें पानी में ही रखना है, नहीं तो इनका कलर यहाँ पे काला हो जाएगा। मैं यहाँ पर बिना फिटकरी के आपको बनाना बताऊंगी चिप्स। तो चलिए ये देखिए मैंने पानी में ही भिगो के रखा है। और इनकी थिकनेस हमेशा आपको ख्याल में रखना है कि बिल्कुल एकदम पतला नहीं बनाना है, थोड़ी सी थिक स्लाइस इनकी रखनी ताकि सूखने के बाद ये थोड़ा सा थिन हो जाएगा। तो चलिए इन्हें मैं एक साइड रख लेती हूँ और चलिए करते हैं इनका आगे का प्रोसेस। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई में पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। इनमें आपको बिल्कुल भी चिप्स नहीं ऐड करने हैं, स्लाइस नहीं ऐड करने आलू के, जब तक कि अच्छी तरीके से बॉईल ना आ जाए पानी में। और इसमें आपको सॉल्ट ऐड करना है ताकि जो भी हमारे चिप्स बने थोड़े से अच्छे नमकीन हो। ये देखिए अच्छी तरीके से मैंने सॉल्ट ऐड कर लिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी जो मैंने स्लाइस किए आलू के, उन्हें आपको ऐड कर देना है। और सिर्फ आपको 2 मिनट के लिए ही इन्हें पकाना है, बिल्कुल भी ओवर कुक नहीं करना है, नहीं तो हमारे स्लाइस बिल्कुल भी ख़राब हो जाएंगे और हमारे चिप्स अच्छे नहीं बनेंगे। सिर्फ 2 मिनट आप काउंट करके इन्हें बॉईल कर सकते हो मीडियम फ्लेम पर। तो यहाँ पे मैं थोड़ी देर के लिए इन्हें ढक दूंगी अच्छी तरह से चलाते हुए।
तो इन्हें अच्छी तरीके से चलाते हुए हमें बॉईल करना है। सिर्फ दो मिनट, ज़्यादा आपको बिल्कुल भी बॉईल नहीं करना है। यहाँ पे मैंने ढक दिया था, दो मिनट हो चुके हैं। तो चलिए इन्हें चेक करने का तरीका मैं बताऊंगी। ऐसे फोल्ड करने पर ये बिल्कुल भी टूटने नहीं चाहिए। अगर ये टूट गए तो ये ओवर कुक हो जाएंगे। तो ऐसे ही आपको इन्हें बॉईल करना है और इन्हें आपको छान लेना है एक छन्नी से, ताकि इनका जो भी वाटर हो निकल सके। ये देखिए थोड़े से कलर भी इनके चेंज हो चुके हैं और हमारे स्लाइस यहाँ पर रेडी हो चुके हैं। तो चलिए इन्हें मैं अभी सुखा लेती हूँ। आपको छत पे या बाहर आपको जहाँ भी आपको जगह मिले एक कॉटन क्लॉथ के ऊपर इन्हें अच्छी तरीके से सुखा लेना है। ये मेरे जो चिप्स है तीन से चार घंटे में पूरी तरीके से सूख गए थे। मैंने इन्हें छत पे सुखाया था। तो ऐसे ही आपको सुखा लेना है सारे ही चिप्स को। आप इन्हें एक बार ही बना के रख सकते हो, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। ये देखिए मैंने सारे चिप्स को यहाँ पर सुखा लिया है। तो चलिए अभी मिलते हैं तीन से चार घंटे के बाद। ये देख सकते हो फ्रेंड, हमारे चिप्स यहाँ पे बिल्कुल भी रेडी है। इसमें बिल्कुल भी मॉइस्ट नहीं बचा है, पूरी तरह से खाने के लिए रेडी है। तो चलिए इन्हें मैं फ्राई करके भी आपको बताती हूँ कि कैसे इन्हें फ्राई करना है। जब भी आप चिप्स को फ्राई करें बिल्कुल भी लो हीट पे ही फ्राई करें, क्योंकि आपने जब फ्लेम हाई कर दी तो बिल्कुल भी आपके चिप्स नहीं बनेंगे, सारे ही चिप्स आपके ख़राब हो जाएंगे। तो इन्हें लो मीडियम पे ही आपको अच्छी तरीके से फ्राई करना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने फ्राई कर लिया है। तो चलिए ऐसे ही मैं फ्राई कर लेती हूँ सारे ही चिप्स। अगर ये वीडियो थोड़ा भी पसंद आया तो please like share and subscribe ज़रूर कीजिए। मैंने ऑलरेडी एक वीडियो शेयर कर रखा है चिप्स के ऊपर, इंस्टेंट चिप्स, तो उसे भी आप देख सकते हो।